हेलो दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है Likewise कभी कोई महिला किसी बच्चे को स्पेस में जनम दे तो क्या होगा तरसले विज्ञानिकों के लिए भी नए विशे है हमारे विज्ञानिक नई नए चीज़ों के खोच करके हमारे जीवन को सरल बनाने में लगे हुए है पिछले कई वर्षों में विज्ञानिकों ने कई खोच की हैं जिससे हमारा जीवन काफी असान हो गया है और इसके साथ ही विज्ञानिकों ने हमारे मन में उठे कई सवालों का साइंटिपिक और लॉजिकल तरीके से जवाब भी दिया है और अब हमारे विज्ञानेक इस सवाल का जवाब ढूनने में लगे हैं कि यदे कोई बच्चा इस स्पेस में पैदा होता है तो वो कैसा होगा अब आप सोचोगे कि इसमें खास बात क्या है स्पेस में जनम तो इनसान ही देगा तो बच्चा अलग कैसे होगा अब अगर हम प्रित्वी पर ही देखें तो प्रित्वी पर ही थोड़ी सी दूरी पर इनसान अलग अलग दिखाई देते हैं जैसे यूरोप के लोग गोरे, अफ्रिका के लोग काले, हर्याना के लोग लंबे, नेपाल के लोग छोटे प्रतीत होते हैं और ऐसे जोग्राफिकल सिचुएशन की वज़े से होता है। अब यदि हम एलियन की बात करें, तो जो दूसरे घ्रह से लोग आते हैं, उन्हें हम एलियन कहते हैं। हम सभी ने मूवीज में एलियन देखे होंगे, क्या वो हमारी तरह दिखाये जाते हैं। नहीं, क्योंकि हम कल्पना में भी ये जानते हैं, कि दूसरे घ्रह के लोग हमारी तरह दिखाई नहीं देंगे। हमारे इट्मोसफेर के कारण, ग्रैविटेशनल फोर्स के कारण, और भी कई कारणों से दूसरे घ्रह के लोग अलग प्रतीत होते हैं। इनी कारण उसे विज्ञानिकों का मानना है, यदि कोई महिला स्पेस में बच्चे को जरम देगी, तो बच्चा इंसानों जैसा नहीं होगा, हो सकता है वे जानवरों जैसा दिखाई दे, या एलियन जैसा, और वे बच्चा काफी शक्तिसाली भी हो सकता है, ऐसा भी माना चा एक कमपनी ने ऐसी महिलाओ के नाम दर्ज करने शुड़ू कर दिये हैं, जो स्पेस में बच्चों को जनम देने के लिए इच्छुक है, और ये मिशन 2024 तक पूरा करने की कोशिश की जाएगी, जिसमें प्रेगनेंट महिलाएं समित कई डॉक्टर्स की टीम को स्पेस में भ पसंदाई होगी, और ऐसी और वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करें